नमस्कार दोस्तों, आपका Pragati Media टीम में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे यह मीडिया पर्सन के लिए बहुत ही आवश्यक रहता है। जो मीडिया क्षेत्र में नए नए आए होते हैं, चाहे वह फ्रीलांसर हों, चाहे वह मीडिया की पढ़ाई करके आते हों, उनको यह बहुत जानना जरूरी है कि वह खबर किस तरह से बनाएं। लोगों को किस कई तरह की परेशानियां आती हैं कि उनको खबर किस तरह से बनानी चाहिए और किस टॉपिक पर बनानी चाहिए और उनको कौन-कौन से अधिकार मिले होते हैं खबर से संबंधित। आज हम इन टॉपिक पर ही बात करेंगे और आज हम एक बात और जानेंगे कि आप अगर मीडिया माइक से अगर आप खबर बनाते हैं तो आपको वो किस तरह से बनानी होती है और आपको कौन-कौन से उसमें भी अधिकार मिले होते हैं। तो दोस्तों, Pragati Media से संबंधित मैं आपसे कुछ जानकारी देना चाहूँगा कि Pragati Media जो कि भारत सरकार द्वारा रजिस्टर्ड है, अगर आप इसमें जुड़े हुए हैं या आप इसमें जुड़ना चाहते हैं या अगर आप किसी दूसरी मीडिया से हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही आवश्यक रहेगी। आप इस जो भी मैं आपको बातें बता रहा हूँ आप उसको ध्यान से सुनें, समझें। अगर आपको नहीं समझ में आती हैं तो ही आप मुझसे एक बार कॉल या मेरे को व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ सकते हैं, लेकिन आप इस वीडियो को देखें ज़रूर और समझें ज़रूर। तो दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि खबर आपको किन टॉपिक पे बनानी चाहिए और किस मुद्दे पे बनानी चाहिए। देखिए, आपको खबर बनाते समय हमेशा कुछ बातों को ध्यान रखना होता है। ज़्यादा लंबा चौड़ा हम आपको नहीं बताएंगे, आपको हम शॉर्टकट में बताएंगे। तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले आपको खबर बनाते समय आपको ये ध्यान देना है कि आप जो भी खबर बना रहे हैं वो समाज के लिए कितना यूजफुल है, मतलब समाज के लिए कितना उपयोगी है। कई बार मैंने लोगों को देखा है कि वो खबर ऐसी लाते हैं कि कहीं शादी, पार्टी, फंक्शन या कोई इवेंट हो रहा है उसके बारे में खबर ले आते हैं, लेकिन वो कोई खबर नहीं कहलाती है, वो कोई विज्ञापन कहलाता है, क्योंकि वो एक प्राइवेट क्षेत्र से रिलेटेड है, ना कि वो समाज से रिलेटेड है। उसको पब्लिकली हम कोई पब्लिक के लिए कोई यूजफुल नहीं है, वो एक विज्ञापन रूप में कहलाता है। हाँ, आप एक पोस्ट वगैरह लिखते हैं तो वो बात अलग है, लेकिन आप उसे खबर कहें वो गलत है। जो जो समाज के लिए उपयोगी रहता है, जो पब्लिक के लिए यूजफुल रहता है, जैसे कि कहीं क्राइम हो गया है तो उसके बारे में लोगों को जानना रहता है लोकल एरिया को कि कहाँ पे क्या घटना घटी है, या कोई नेता वगैरह आया हुआ है, कोई या किसी अधिकारी ने कोई ऐसी चीज़ बोली है जो समाज के लिए बहुत ही उपयोगी है, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो समाज के लिए उपयोगी हो। पहली बात आप ये याद रखें। दूसरी बात आप ये याद रखें कि आप जो भी खबर लें वो आप इस तरीके से लें कि उसकी पूरी जानकारी सामने वाले को मिल सके। कई बार क्या होता है कि खबर हमें मिली होती है कि सपोज कहीं पे मैंने मान लिया कि कुछ कोई भी खबर है, जैसे कहीं पे दुर्घटना हो गई है, तो वहाँ हमको खबर मिलती है कि वहाँ पे उस तिराहे पे या चौराहे पे वो दुर्घटना हो चुकी है और उसकी फ़ोटो दे देते हैं। लेकिन आप उसकी पूरी जानकारी लें कि दुर्घटना क्यों हुई है, क्या है, उसके उसका पुलिस का क्या मत है, क्या चीज़ें है, उससे मुद्दा उठाएँ। अगर आप मीडिया क्षेत्र में ही आ रहे हैं या मीडिया क्षेत्र से ही आप संबंधित हैं तो आपको पूरी जानकारी उस खबर से संबंधित होनी चाहिए। और कई बार ऐसा भी होता है कि खबर आपको मिल जाती है लेकिन वो काफ़ी पुरानी होती है, आप उसको वेरीफाई भी करें। आप गूगल के माध्यम से भी वेरीफाई कर सकते हैं या आप अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन है वहाँ से भी आप किसी भी माध्यम से आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि वो जो खबर है वो अभी की है या ज़्यादा पुरानी तो नहीं है। दो बातों को आप ध्यान रखना है। और तीसरी बात आपकी आती है कि जो भी आप खबर दे रहे हैं, कई बार ऐसा होता है कि हमें जो खबर मिली होती है केवल एक लाइन की मिली होती है। खबर आप कोई भी दे, आ, कई बार हमारे पास ऐसी खबर आ जाती है जो मतलब कई आ, कई जगह पर आ जाती है कि किसी ने भैंस की दे दी, तबेले की दे दी, गली में गंदगी हो रही है, गली में नाली साफ नहीं हो रही है, या एमसीडी मतलब नगर पालिका काम नहीं कर, वो आपका ठीक है, आप पोस्ट दे सकते हैं या आप मुद्दा उठा सकते हैं, लेकिन आप ख, कोई खबर देना चाहते हैं तो आप आ, अगर आप सपोज आप गली में, अगर आपकी गली टूटी हुई है, गली की नाली साफ नहीं हो रही है, तो आप उसके आसपास के इलाके हैं उनकी क्या हालत है उसके बारे में आप जरूर जानकारी दें। दूसरी बात, अगर आपकी गली खराब है या आपकी जो भी कोई परेशानी है तो ऐसे जो छोटी खबर होती है इनके बारे में पूरी जानकारी आप जरूर लें। अब मेन मुद्दे पे आ जाते हैं कि आपको खबर किस तरह से बनानी होती है। हम मीडिया माइक के बारे में, मीडिया माइक से आपको खबर किस तरह से बनानी है उस पर हम बाद में बात करेंगे। पहले आपको हम बताते हैं कि आपको राइटिंग में जो खबर बनानी होती है वो किस तरह से बनानी होती है। देखिए, सबसे पहली बात आपको ध्यान देना चाहिए कि आपकी जो भी खबर हो कम से कम कम से कम डेढ़ सौ वर्ड की तो होनी चाहिए। डेढ़ सौ वर्ड, जैसे कि आ, राम ने खाना खाया, राम ने खाना खाया, मतलब ये चार वर्ड हो गए। मतलब इस तरह से आपकी कम से डेढ़ सौ वर्ड की या सौ वर्ड की तो आपकी कम से कम आपकी खबर होनी चाहिए। तीन चार वर्ड की या चार पाँच छः सात वर्ड के आप अगर हमें खबर देते हैं तो वो कोई खबर में मज़ा नहीं आता है और ना ही उसकी पूरी जानकारी होती है। अब हम थोड़ा सा हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे कि मैं आपको एक टॉपिक देता हूं, आप आप मुझे बताएं कि ये इस टॉपिक पे आपको किस तरह की आप खबर बना सकते हैं। सपोज मैं आपको एक टॉपिक देता हूं कि दिल्ली के राजीव चौक पे एक बाइक और कार वाले में एक्सीडेंट हो गया है। तो आपको मैं कुछ 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूं, आप मुझे थोड़ा सा अपने द्वारा उस खबर को बना के बताएं कि दिल्ली के राजीव चौक पे अगर बाइक और कार में एक्सीडेंट हो गया है तो उस पर आप किस तरह की अपनी खबर बना सकते हैं।
आई थिंक आपने शायद अपनी खबर को कुछ तरह से सोचा होगा, लेकिन आप जो भी सोचा, लेकिन हम अपनी वीडियो को ज़्यादा ना बढ़ाएं, इसलिए मैं आपको बता दूं कि आप इस खबर को किस तरह से बना सकते हैं। कुछ लोगों का होता है कि उन्होंने दे दिया कि दिल राजीव चौक पे बाइक और कार में एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, उन्होंने कुछ लोगों ने उसकी फ़ोटोज हमें सेंड कर दी। लेकिन आप ये ध्यान रखें, जब आप किसी अननोन के पास में कि ये वीडियो आप या अगर आप यह खबर किसी को भेज रहे हैं, तो अगर मैं आपके पास में कोई भेजता हूँ कि रा, राजीव चौक पे बाइक और कार का एक्सीडेंट हो गया, तो आप कैसे जानेंगे राजीव चौक क्या है, किसका एक्सीडेंट हुआ, क्या हुआ, क्या मुद्दा है, क्या चीज़ है, वो थोड़ा सा आप उसके बारे में बताएं। तो मैं इसको इस तरह से प्रेजेंट कर सकता हूँ कि दिल्ली के राजीव चौक पे तिराहे का नाम मैं बोल सकता हूँ, जिस जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है, वो किस वजह से एक्सीडेंट हुआ है, वो मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। वहाँ पे ट्रैफिक की प्रॉब्लम थी, ये क्या प्रॉब्लम थी, उसको मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। वहाँ पे जो लोकल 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 पर्सन थे उनका क्या कहना है, उसको मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। वहाँ पे पुलिस आई है, वो उनका क्या मत है, उसको मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। लोगों के जो, जो जिनका एक्सीडेंट हुआ था उससे कितना क्या दुर्घटना हुई है, या एक्सीडेंट ज़्यादा बड़ा हो गया है या नॉर्मल है, वो मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। उनके घर वालों को सूचित किया गया है कि नहीं, वो मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। आसपास का क्या माहौल है वो मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ, और आगे पुलिस का क्या इस पर कहना है वो मैं प्रेजेंट कर सकता हूँ। मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैं आपको अगर खबर दूंगा तो मैं वो चीज़ प्रेजेंट करूंगा जो एक अननोन पर्सन है जिसको कोई नॉलेज नहीं है, उसको पूरी जानकारी मिलनी चाहिए। अब मैं आपको अगर ऐसी खबर देता हूं तो आपको नहीं पता होगा, लेकिन जब मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि भैया आपका क्या मतलब है कि ये खबर क्या है। तो थोड़ा सा आप ध्यान रखें इन बातों को, कई बार हमारे सामने ये दिक्कतें आ जाती हैं, तीन चार लाइन की या बहुत सारी चीज़। अब न्यूज़पेपर में भी देखते होंगे या आप आपके पास में भी आते होंगे जो प्रोफेशनल या मीडिया क्षेत्र से लॉन्ग टाइम से काम कर रहे हैं, उनके आप खबर देखेंगे, उनकी पूरी जानकारी होती है, बहुत अच्छी जानकारी होती है। या आप हमसे कभी वीडियो, आप हमें कभी लाइन वगैरह देते हैं तो आपने भी देखा होगा हम उसको खबर को आपको कितने अच्छे से प्रेजेंट करके हम आपको शो करते हैं। तो इन बातों का थोड़ा ध्यान रखें। हाँ, दूसरी बात, फोटोज़ वगैरह आप उसकी ज़रूर लें, कम से कम दो फोटोज़ तो लें, जो भी खबर है उसकी दो फोटोज़ तो लें। फोटोज़ भी ऐसी होनी चाहिए जो खबर से रिलेटेड है, और हमेशा ऐसी फ़ोटो लें। थोड़ा आप, आप लोगों के पास में जो भी कैमरा या फ़ोन है वो स्मार्टफोन है, उनको फ़ोटो को थोड़ा क्लियर है और अच्छी फ़ोटो प्रेजेंट करें। अब दोस्तों हम बात करते हैं, यहाँ पे मैंने आपको तीन बातें बताई थी खबर से संबंधित, अगर आपको राइटिंग में तो आपको किन बातों को ध्यान देना होता है। अब हम बात करते हैं माइक से संबंधित। आपको माइक से संबंधित अगर आपको खबर बनानी होती है तो वो आपको किस तरह से बनानी होती है। देखिए, आपके पास में pragati Media का माइक है, या आप अगर pragati Media का माइक नहीं है, अगर आप दूसरे किसी मीडिया माइक से माइक वीडियो बना रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें pragati Media का लोगो होना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि आप हमसे ही मीडिया माइक लीजिए, हमारे पास में बस क्वालिटी अच्छी होती है, परफॉर्मेंस अच्छी होती है, हमारे पास चेक वगैरह करके हम सेटिस्फेक्शन के बाद ही हम माइक वगैरह देते हैं, लेकिन कई बार बाहर लेने पे लोगों को कई तरह की दिक्कत आ जाती है, ये दिक्कत होती है। ये कंपलसरी नहीं है कि कंपनी पैसे खा रही है इसलिए कंपनी से ही माइक लेना जरूरी है। अगर आपके पास खुद का है तो आप कोई नहीं, आप आराम से यूज कर सकते हैं। तो आपको Pragati Media से आपको मैं बता दूं कि आपको इस तरह का माइक रहता है। यहाँ पे माइक काफ़ी इसकी काफ़ी लंबा रहता है। अगर आप कोरोना टाइम में भी या वैसे भी आप यूज करते हैं तो काफ़ी डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा रहती है। सेकंड चीज़, इसमें फॉर्म अच्छी रहती है, क्वालिटी अच्छी रहती है। तीसरी बात, इसमें जो आईडी लगी होती है काफ़ी अच्छी आईडी लगी होती है और आपके लोगो वगैरह, मीडिया के जो लोगो वगैरह इसमें लगे होते हैं। चौथी चीज़, इसमें जो पोर्ट होता है वो पोर्ट रहता है। अच्छा, लोगों के पास में, कुछ लोगों के पास अगर Pragati Media के पुराने माइक हो तो यहाँ पे ना एक सेल का ऑप्शन होता है, आप उसे सेल लगा लें। अभी नए माइकों में ये सेल का ऑप्शन नहीं आ रहा है, आप डायरेक्ट इसे यूज कर सकते हैं। और पुराने माइकों में तीन पोर्ट होते थे, लेकिन यहाँ पे एक पोर्ट आपको मिलेगा, मतलब एक कनेक्टिविटी मिलेगी, एक कनेक्टर मिलेगा। इसके लिए हम आपको यहाँ पे दो तरह के आपको केबल्स भी प्रोवाइड करते हैं, और जिसमें आपकी दो तरह की केबल, देखिए आपके पुराने माइक में थोड़ी आपको जो माइक की जो केबल मिली होगी वो आपको थोड़ी मोटी मिली होगी, लेकिन आप यहाँ देखेंगे कि ये आपकी जो माइक की केबल है देखिए कितनी अच्छी है। मतलब ये आपकी फ़ोन की केबल है। फ़ोन की केबल में देखिए क्या होता है कि ये आपके, अगर आप, मैं आपको जूम तो नहीं कर सकता क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन फ़ोन की केबल में यहाँ देखेंगे, यहाँ लास्ट में जो पोर्ट होता है, जो कनेक्टर होता है, उसमें तीन ब्लैक लाइन बनी होती है, तीन ब्लैक लाइन बनी होती है। ये फ़ोन के लिए काम करती है, और जिसमें दो ब्लैक लाइन बनी होती है ये कैमरे के लिए काम करती है। और इन केबल को भी देख सकते हैं, बहुत ही स्मूथ और बहुत ही पतली सही है। तो आपको काम करते समय कुछ नहीं करना है, ये फ़ोन वाली केबल है इसको आपको कनेक्ट करना है, और ये आपका जो जो पोर्ट है इसको आपको अपने फ़ोन में कनेक्ट करना है। सेकंड चीज़, आप जो भी रखें, आप Pragati Media का है, जैसे ये लोगो है, Pragati Media का लोगो हमेशा कैमरे के सामने रखें। कुछ लोगों को मैंने देखा है वो ऐसे कर लेते हैं, या कुछ लोगों का ऐसे कर लेते हैं, या कुछ लोग ऐसे इंटरव्यू ले रहे हैं। आप इस तरह से इंटरव्यू ना लें, आप थोड़ा सा अपना सेंस ऑफ ह्यूमर भी इस्तेमाल करें। किसी का इंटरव्यू ऐसे थोड़ी लिया जाता है कि आप इंटरव्यू लें, किसी से पूछ रहे हैं। अगर आप अपने वो खुद बोल रहे हैं तो आप ऐसे बोलें, अगर आप किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं तो इस तरह से लें। मतलब थोड़ा सा चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हैं कि जो सामने वालों को देखने में भी अच्छा लगे और आप किसी की वॉइस भी क्लियर आए। सेकंड चीज, इंटरव्यू लेते समय आपको कुछ बातों को ध्यान देना चाहिए कि इंटरव्यू लेते समय आप अगर किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं, पहले आप, मैंने कई मुद्दों को देखा है लोग वीडियो बनाते समय वीडियो बना के ले आते हैं, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि आप अगर किसी वीडियो बना रहे हैं तो सबसे पहले आप उसके बारे में प्रेजेंट करें। आपके पास में अगर <coughs> आपके पास में अगर Pragati Media का माइक है तो पहले आप अपना नाम, आप कहाँ से हैं, क्या हैं और किस पोस्ट में हैं और आप किस मुद्दे पे वीडियो बना के लाए हैं या किस मुद्दे पे वीडियो बना रहे हैं, वो आप प्रेजेंट करें। इस तरह से आप प्रेजेंट करके अपना जो भी क्षेत्र है, जो भी आपकी टॉपिक है, उससे संबंधित आप बता सकते हैं। फिर वीडियो बना सकते हैं। फिर लोगों के बीच में भी थोड़ा आप उनके संबंधित एक वीडियो प्रेजेंट कर सकते हैं, एक इंटरव्यू ले सकते हैं।
लोगों का इंटरव्यू लेते समय आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि लोगों का इंटरव्यू लेते समय कभी भी ऐसी जगह इंटरव्यू लेना ना लें कि जहाँ पे दो तीन लोग रहते हैं, बच्चे बच्चे, जहाँ पे ऐसे लोग हैं, ऐसी जगह पे इंटरव्यू लें जहाँ पे नौ दस लोग हैं, या जहाँ पे आप ज़्यादा अच्छा इंटरव्यू लेंगे तो लोगों की काफ़ी अच्छी इंटेंशन बनेगी और आपकी एक पहचान बनेगी। दोस्तों अगर मैं वीडियो को स्टार्ट शुरू अगर का लंबी हमारी वीडियो काफ़ी लंबी हो सकती है, इसलिए मैं ज़्यादा टॉपिक पे नहीं बात करूंगा। मैंने आपको थोड़ा थोड़ा ही बताया है खबर से संबंधित और माइक से संबंधित। अगर आपको डीपली जानना हो पहले आप ये वीडियो देखें, आप समझें, अच्छे से प्रेजेंट करें। और इसमें बहुत सारी मैंने बातें आपको बहुत शॉर्टकट में बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। आपको नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कॉल करें। अब पहले मुझे आप पहले वीडियो को देखें। तो दोस्तों आज की यह वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।